आज हम लोग थोड़ा सा मिथुन राशि वाला लोग के लिए देखने वाले हैं केतु देव का गोचर कैसा होने वाला है। सभी लोग को नमस्कार। अब यहाँ से स्टार्ट करते हैं। मिथुन राशि वाला लोग के लिए केतु देव का गोचर कैसा होने वाला है। केतु देव एक्चुअली गोचर करने वाले हैं आपके सुख भाव से, यानी कि माता के स्वास्थ्य के लिए ये अच्छा नहीं है। और केतु सुख भाव में और राहु देव गोचर करने वाले दसम भाव के लिए, कार्य क्षेत्र के लिए बहुत अच्छा है। अगर मिथुन राशि या मिथुन राशि वाला लोग अभी राहु का महादशा से अगर गुजर रहा है तो ई मतलब बुलंदी पे पहुंचा देने वाला अभी काम होने वाला है। आपकी माता के लिए इस साल बिल्कुल अच्छा नहीं रहने वाला है। केतु देव जैसे ही गए होंगे 18 अक्टूबर 2023 के बाद से ही आपका माता के स्वास्थ्य पे कह सकते हैं कि माफ़ कीजिएगा, लेकिन थोड़ा सा क्योंकि पक्का घर है चंद्र का और वहाँ चला गया केतु, तो यानी कि चंद्र के घर में जब केतु जाता है तो ग्रहण बनता है, यानी कि ग्रहण किसको जा रहा है तो कह रहे हैं कि आपके माता के स्वास्थ्य को आपको संभल के रहना है, क्योंकि माता के स्वास्थ्य में अभी आपको ग्रहण देखने को मिल सकता है। माता का स्वास्थ्य निसंदेह अभी मतलब ऊपर नीचे डावाडोल चल रहा होगा यहाँ पे, या हो सकता है कि अभी आपको अपनी माता से भी मतलब मन मुटाव या अलगाव टाइप का फील हो रहा होगा। थोड़ा सा अपना माता का स्वास्थ्य को लेकर सजग रहें, क्योंकि ये देखने को मिल सकता है कि आपका माता का स्वास्थ्य को अभी बहुत ज़्यादा डैमेज कर दे यहाँ पे केतु जब जाएंगे। तो एक चीज़ कह सकते हैं कि अभी आपको घर में सफोकेशन फील हो। केतु देव को बोला जाता है धुआं, मतलब जहां भी जाते हैं ना, मतलब ये हंड्रेड परसेंट है सफोकेशन फील होता ही होता है। मतलब ऐसा सफोकेशन फील होगा ना, मतलब आप वहां से हर समय भागना चाहिएगा और बहुत तेज भागना चाहिएगा, मन करेगा जल्दी वहां से भागे। और राहु देव गोचर करने वाले दसम घर में राहु देव जहां जाते हैं वो इंसान मतलब एक्चुअली कहा जाता है कि राहु जो होता है पिछला जन्म में जो भी चीज, जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति अपने पिछले जन्म में धन नहीं कमा पाया तो अगला जन्म में क्या होगा कि राहु देव उसको धन भाव में मिलेंगे, क्योंकि पिछले जन्म का जो उसका जो एक एक तड़प है, उसका जो आग है, उसको धन में लेके मतलब एक, तो इस जन्म में राहु धन भाव में लेके जन्म लेगा, क्योंकि परमात्मा राहु वहीं भेजता है जहां पर मतलब व्यक्ति पिछला जन्म में जो काम करने के लिए व्यक्ति अधूरा रह गया हो या जो काम व्यक्ति मतलब पिछला जन्म से छोड़ के आया हो। खैर ये तो राहु का कहानी हो गया। अब राहु देव गोचर करने वाले दसम घर में तो क्या प्रभाव होगा? राहु देव दसम घर में गोचर करने के लिए बोला जाता है कि राहु दस में दुनिया बस में, ये बहुत अच्छा प्लेसमेंट होता है। राहु जब भी दसम घर में गोचर कहा जाता है तो लाल किताब सीधे बोलता है कि राहु दस में दुनिया बस में। यहाँ पे ये केवल आपका ही मतलब मतलब आपका ही कार्य क्षेत्र के लिए अच्छा नहीं है, आपका पिता का भी अभी आपको देखने को आपको मिल रहा होगा कि जैसे जैसे समय बीतता जा बढ़ता जाएगा 2024 के बाद से आपका पिता का विशेष धन वृद्धि देखने को मिल सकता है। पिता का हो सकता है कुटुंब में वृद्धि देखने को मिल सकता है। एक चीज़ खराब यहाँ यही है, यहाँ केतु का गोचर जो है अभी मतलब कह सकते हैं कि थोड़ा सा आपकी माता के लिए ट्रबलसम रहने वाला है। और यहाँ पे और चीज़ देख लेने कि और क्या क्या होने वाला है। यहाँ पे सबसे पहले केतु देव का दृष्टि के बारे में बात कर ले रहे हैं, जो कि यहाँ से देवगुरु बृहस्पति जो है केतु देव को दृष्ट किए हुए हैं। दृष्ट करने के प्रभाव से हालांकि केतु देव का जो माँ को जो ग्रहण लगाने वाला चीज था वो उतना ज्यादा प्रभावकारी नहीं होगा, लेकिन माता का स्वास्थ्य को लेकर हम फिर भी बोलेंगे सजग रहिए, क्योंकि ग्रहण लग सकता है। और कार्य क्षेत्र में इस साल बहुत ज़्यादा हो सकता है कि अगर आप फॉरेन कंट्री या फॉरेन कंट्री या फॉरेन एमएनसी में काम करते हैं, मतलब अपना ही देश का कोई ऐसा संस्था जिसमें मतलब फॉरेन कंट्री हो गया या मतलब जिसमें विदेश से रिलेटेड आपको काम करना ही करना हो, या आप इन्वेस्टमेंट का काम कर रहे हैं, इन्वेस्टमेंट बैंकर हैं, या मतलब इन्वेस्टिंग का काम कर रहे हैं, मतलब व्यय का काम कर रहे हैं, खर्च का काम कर रहे हैं, विदेश का काम कर रहे हैं, तो बात अलग है। नहीं तो इस साल कह सकते हैं कि आपको कार्य क्षेत्र में अलगाव का फील होगा, आपको हो सब मन करेगा कि इस साल आपका बृहस्पति से त्रिकोण में केतु है, आपको मन करेगा अपना कार्य क्षेत्र बदल ले, मतलब प्रोफेशन अपना चेंज कर लें, इस टाइप का चीज आपकी आपको देखने को मिलेगा। बृहस्पति से जब भी त्रिकोण में केतु, दसवें से त्रिकोण में केतु जाएगा तो मन करेगा कि मतलब अपना प्रोफेशन बदल ले। और यहाँ पे कह सकते हैं कि जीवन साथी से भी मनमुटाव देखने को मिल सकता है। अभी हालांकि अभी इन लॉज वाले से दूर रहें और ससुराल के घर परिवार से अभी दूर रहें, अच्छा रहेगा, क्योंकि यहाँ पे राहु देवगुरु बृहस्पति का नीच दृष्टि पड़ा हुआ है। नीच दृष्टि पड़ने के कारण होगा क्या, अभी दस आठवां घर को बोला जाता है आपका आयु, आकस्मिक धन लाभ। अभी लॉटरी सट्टा जुआ या जो भी लोग लॉटरी सट्टा इस टाइप का काम में है, स्टॉक मार्केट या मैनिपुलेटिव टाइप का काम है, अभी इस साल आपको कोई बहुत ज़्यादा लाभ देखने को नहीं मिलेगा। अन्यथा अगर शुक्रदेव आपका कुंडली में बहुत ज़्यादा बली अवस्था में नहीं हो तो इस साल इन सब चीज़ से दूर ही रहिए, क्योंकि इस साल इन सब चीज़ में आपको नुकसान बहुत तेज होगा। अगर आप मतलब खर्चा या कहीं लगा के रखे हैं पैसा वगैरह इस टाइप का इन्वेस्टमेंट अगर आप कहीं करके रखें हैं तो थोड़ा ध्यान से रहिएगा, थोड़ा तबीयत से रहिएगा, क्योंकि यहाँ से नुकसान होगा। यहाँ से कह सकते हैं कि केतु का जो दृष्टि बारहवां घर के लिए हो सकता है कि आपका थोड़ा सा नींद भी उड़ा दे, और यहाँ से आठवां घर का जो दृष्टि है यहाँ से कह सकते हैं कि थोड़ा सा मनमुटाव ससुराल वाला घर से दे दे। और अभी आपको घर में रहने का मन बिल्कुल नहीं करेगा, मन करेगा कि जैसे घर से निकल के मतलब अपना घर से भाग जाए, अपना कंफर्ट में, अपना घर के अंदर हो सकता है कुछ खींचातानी बहुत ज़्यादा चल रहा हो, हस्बैंड वाइफ में चल रहा हो, या मतलब कुछ भी एक मतलब वैराग्य वाला या एक अलगाव वाला फील आएगा ही आएगा। और एक कह सकते हैं कि केतु देव को फकीर साधु भी बोला जाता है, तो हो सकता है कि अभी आपके घर में फकीर साधु इन अगर केतु आपका कुंडली में बली है और केतु देव अगर आपका सुख भाव में भी अच्छा अगर काम कर रहे हैं तो आपको देखने को मिलेगा कि आपका घर में फकीर साधु इन लोग का आना जाना बहुत बढ़ गया होगा। कृपया आने दें और आए तो कुछ धन पैसा कुछ वगैरह दे के भेजें। इसका मतलब है कि केतु देव आपके लिए शुभ है। अगर इस टाइप का चीज़ नहीं है, अलगाव टाइप का फील का मन कर रहा है तो आप घर से भी दूरी रही है। अभी कार्य दसम घर में राहु का गोचर आपके लिए बहुत बुलंदी पहुंचाने वाला है। यहाँ कार्य क्षेत्र में राहु के लिए अलग वीडियो आएगा फिर कि राहु क्या करेंगे दसम घर में, लेकिन बहुत बुलंदी पे जाने वाला है। इस साल अपना कार्य क्षेत्र पे काम करिए, इस साल आपका शुभ हो। धन्यवाद।